वैक्सीन की शुरुवात तो हुई लेकिन इसकी रफ्तार कम हो गई है क्या है वैक्सीन की राह में रुकावर टच्स्क्रीन की जरीए बता रही है मलिका वैक्सीन को लेकर इन दिनों पूरे देश में मारा मारी मची हुई है दिल्ली और मुंबई में तो वैक्सिनेशन ठपी हो गया है क्योंकि वैक्सीन है ही नहीं विदेश से वैक्सीन आने की बाते बहुत हो रहे हैं लेकिन रुशियन स्पुतनिक को छोड़ कर कोई और वैक्सीन अब तक भारत पहुँची नहीं है आखिर क्या है इसकी वज़े आई आपको सिलसिलेवार धंग से समझाने की कोशिश करते हैं टट्सक्रीन के माध्यम से तो विदेशी वैक्सीन मिलने में आखिर दिक्कत कहां आ रही है पहला मुद्दा जो माना जा रहा है वो ये है शतिपूर्थी का जो पेच फसा हुआ है वैक्सीन से नुकसान पर कौन करेगा भरपाई इसको लेकर पेच फसा हुआ है फाइजर जिम्मेदारी नहीं ले रही भारत सरकार इसकी जिम्मेदारी ले ये कहना है फाइजर का भारत चाहता है जिम्मेदारी फाइजर ले और मुद्दे को सुलजाने की लगातार कोशिशे जारी है Moderna, Johnson & Johnson की भी ऐसी ही मांग है और अब आपको बताते हैं कि दिक्कत होने का दूसरा मुद्दा क्या माना जा रहा है किस-किस देश ने जिम्मेदारी ली है Pfizer Vaccine के लिए British सरकार ने जिम्मेदारी ली है Pfizer Moderna के लिए America सरकार ने भी जिम्मेदारी ली है ये भी एक एहम मुद्दा है Pfizer का राज्यो को टीका देने से इंकार हो चुका है Moderna ने भी राज्यो को बेचने से मना कर दिया है Johnson & Johnson का भी यही रुख होगा तो ये वो तमाम मुद्दे हैं जिनको कारण माना जा रहा है वैक्सीन की किलत को लेकर और इस पर लगातार एक एक अपडेट हम आप तर इसी तरह से पहुचाते रहेंगे तो जैसा कि अभी टाश्क्रीन की जरिये मलिका ने आपको बताया कि वैक्सीन कंपनियों ने राज्यो को सीधे वैक्सीन देने से इंकार कर दिया है इसी कड़ी में दिली के मुख्य मंत्री ने कहा है कि अमेरिक की कंपनियों फाइजर और मॉडर्ना ने उन्हें वैक्सीन देने से इंकार कर दिया हमारी फाइजर से बात हुई फाइजर वाले कहते हैं जी आपको नहीं देंगे हम केंदर सरकार से बात करेंगे हमारी मॉडर्ना से बात हुई मॉडर्ना वाले कहते हैं जी हम आपको नहीं देंगे हम केंदर सरकार से बात करेंगे मेरी केंदर सरकार से हाथ जोड के फील है अब हमें और समय नहीं गवाना चाहिए ये कोई भी विदेशी कंपनी जो है अब तो कई सारी वैक्सीन आ चुकी हैं इंटरनाशनल मार्केट में केंदर सरकार इनसे सारा इंपोर्ट करें और राज्यों के अंदर बात दे दिल्ली में वैक्सीन की कमी के चलते 18-44 साल आयूवर्क के लोगों के लिए सभी 400 ठीका करण केंदरों को बंद कर दिया गया है वहीं 45 साल से अधिकुम्र के लोगों, स्वास्तेकर्मियों तथा अग्रिम मोर्चे पर काम करने वाले लोगों के लिए को वैक्सीन के केंदरों को भी टीकों की कमी के कारण बंद कर दिया गया है डिप्टी स्यम मनीश से सोध्या ने कहा कि केंदर ने फाइजर और मॉर्टरना को मंजूरी नहीं दिये है वहीं पूरी दुनिया में इन्हें मन्जोरी दी गई है और करी देशों ने इंटीकों के खरिदारी भी की है मैं बहुत हाद जोड के केंद सरकार से विंती करता हूँ कि ये वेक्सिनेशन के प्रोगाम को मजाक मत बनाईए इसकी गंभीरता को समझिये ऐसा ना हो कि जब आप वेक्सिन लेके आएं तब तक समय निकल चुका हो और जिन लोगों को अभी तक वेक्सिन लगी है दिली ही नहीं पंजाब भी एक दिन पहले यही बात कह चुका है कि उसे इन दोनों कमपनियों ने टीका देने से मना कर दिया है यानि वेक्सिन को लेकर केंद्र और राज्यों के बीच एक बार फिर जंग छड़ने के आसार है अचली आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हूं उस वेक्सिन की जो है तो विदेशी लेकिन उसका निर्मान अब देश में ही शुरू हो गया है जी हाँ अब देश में इस पुतनिक वेक्सिन का उत्पादन चुरू हो चुका है लेकिन दिक्कत ये है कि अभी इसके लिए लोगों को थोड़ा इंतजार करना होगा कोवी शील्ड, कोवैक्सिन और अब बारी है स्पुतनिक की जी हाँ अब देश में बनने वाली वेक्सिन में स्पुतनिक का भी नाम शामिल हो चुका है क्योंकि सोमवार से भारत में स्पुतनिक वेक्सिन का उतपादन शुरू हो चुका है भारत की तरफ से उठाय गया ये कदम कुरोना के खिलाफ लड़ाई में नई उम्मीद जगा रहा है इस वेक्सिन का उतपादन भारत की दबा कमपनी पैनेशिया बायोटेक कर रही है इसके उतपादन में पैनेशिया बायोटेक को रूस की RDIF की मदद मिल रही है कमपनी हर साल स्पुतनिक वेक्सिन के 10 करोड वेक्सिन डोस का उतपादन करेगी स्पूतनिक का पहला टीका पैनेशिया बायोटेक के हिमाचल प्रदेश के बद्दी वाले प्लांट में तयार किया गया है टीके का पहला बैच गुणमत्ता के आकलन के लिए रूस के गमालिया इंस्टिटूट भेजा जाएगा और वहाँ से मन्जूरी मिलने के बाद भारत में उसका व्यापक उत्पादन शुरू हो जाएगा और इसी के बाद ये भारत में बना टीका लोगों को भी मिलना शुरू हो जाएगा अगर आपको वाक्सीन नहीं लगी है तो जो खबर हम आपको दिखाने जा रहा है तो आपके बेहत काम की है टीका करण अभ्यान को मिलेगी अब नई उडान राज्यों की तरफ से दिये गए सुझावों के मद्दे नजर 18 से 44 के आयूवर्थ के लिए केंद्र सरकार ने बड़ा निर्णा लिया है जिसके मुताबिक ओनलाइन स्लोट में अगर लोग वैक्सीन लेने नहीं आते हैं और कुछ डोस बसती है तो साइट पर रेजिस्ट्रेशन कर वैक्सीन दी जा सकती है कोविन से एक मुबाईल नंबर के साथ 4 लाभार्थियों के रेजिस्ट्रेशन हो सकते हैं जिनके पास इंटरनेट या स्मार्टपोन या मुबाईल फोन की पहुँच नहीं है उनके लिए कोहोड की सुविधा भी दी जा सकती है कोहोड समुहों से संबंधित लाभार्थियों को टीका करण सेवाईं प्रदान करने के लिए पूरी तरह से स्पेशल सेशन भी आयोजित किये जा सकते हैं केंद्रिये स्वास्ते मंत्राले ने सलाह दी है कि टीका करण केंद्रों पर भीड़ भार से बशने के लिए आनलाइन साइट रेजिस्ट्रेशन और अपांट्पॉंट शुरू करते समय साफधानी बरतना जरूरी है क्योंकि ऐसे में भीड होने की आशंका है झाल-पांट्स